यहाँ पर गंदगी पानी आने से बहुत लाखों करोड़ों का मछली खत्म हो चुका हुआ है। सरकार का निन्यानवे परसेंट लापरवाही है, निन्यानवे परसेंट। इसलिए अगर सफा पानी रहता तो किसी को कुछ नहीं, जानवर भी पानी नहीं पी रहा है इसमें। सरकार वहाँ हरियाणा का पानी बंद करवाए, वहाँ से सफा पानी छोड़े, इसके बाद जाके क्लियर होगा।
नमस्कार, मेरा नाम हसन रजा है, आप देख रहे हैं तेज़ तर्रार। इस वक्त मैं मौजूद हूं दिल्ली के जगतपुर के यमुना घाट पर और आप देख सकते हैं यहां पर यमुना नदी बह रही है और हमें खबर मिली है कि यहां पर बड़ी संख्या में मछलियां अचानक मर रही है और इसका सबसे बड़ा कारण ये बताया जा रहा है क्योंकि यमुना बहुत ज़्यादा प्रदूषित हो चुकी है और भारी बारिश के कारण यहाँ पर गंदे नाले का पानी जमा हो गया है। इसके साथ ही सोनीपत से जो पानी छोड़ा गया है, गंदा पानी छोड़ा गया है, जिसकी वजह से यहाँ पर मछलियाँ मारी जा रही है और इसमें सरकार की बहुत बड़ी लापरवाही बताई जा रही है। आइए यहाँ पर मौजूद लोगों से जानते हैं कि उन्होंने क्या कुछ देखा था। आप बताइए, आपका नाम क्या है?
मेरा नाम वीरेंद्र सहनी।
जी, आपने यहाँ पर क्या कुछ देखा था?
यहाँ पर गंदगी पानी आने से बहुत लाखों करोड़ों का मछली खत्म हो चुका हुआ है और बिल्कुल गंदी पानी हर बीमारी से जानवर से लेकर आदमी तक ही बीमार पड़ रहा है इसमें।
जी। हाँ।
इतना गंदगी पानी आ चुका हुआ है।
जी, लोग बीमार पड़ रहे हैं, इसके आसपास रहने वाले बहुत ज़्यादा।
हाँ, बहुत गंदगी फैल चुका हुआ है, इतना गंदगी फैल चुका है जो कोई आ नहीं रहा है किनारे में।
जी। हम्म।
जो भी आता है उसका भी बीमारी प्रवेश हो जाता है।
ये आज बहुत ज़्यादा गंदा पानी लग रहा है, क्या रोज के ऐसा ही होता है, इतना ही गंदा होता है?
ये अभी करीब पंद्रह दिन से ऐसा पानी आया है, पहले सही था, पंद्रह दिन से एक पानी जारी हो गया है और पंद्रह दिन से पूरे शिकारी भी बैठ चुका हुआ है।
हाँ। अच्छा, यहाँ पर इतनी सारी मछलियाँ किस वजह, मछलियाँ कब से मर रही है?
ये लगभग ले पंद्रह दिन से ऊपर हो गया,
पंद्रह दिनों से यहाँ पर मछलियाँ मर रही है। जी।
पंद्रह दिन से ऊपर ही हो चुका हुआ है, लेकिन सारा मर मर के मर मर के बैठ रहा है। वो बन, यही मरने के बाद है जो बीमारी फैलता है, इसको बास बहुत तगड़ा आता है, तो इसीलिए अभी फिर गंदगी पानी फिर छोड़ दिया है, चार रोज गंदगी पानी फिर छोड़।
हाँ। जी। अच्छा, जो भी यहाँ पे आसपास रहते हैं सब बीमार पड़ रहे हैं।
बीमार पड़ रहा है, कोई एक को किनारा में बुझा रहा है, कोई नहीं बुझा रहा है।
जी।
पहले दुनिया भर के आदमी था तो अब एक भी नहीं बुझा रहा है, सबको सब साइड हो गया, इतना गंदगी पानी आ गया हुआ है।
हाँ। आप क्या काम करते हैं?
मैं तो मछली पकड़ता हूँ, शिकारी में हूँ।
आप मछली पकड़ते हैं और मछली बेचने का काम करते हैं?
हाँ, बेचने का भी काम करता हूँ, लेकिन वो जो भी मछली लेके जाता हूँ कोई ग्राहक ले नहीं रहा है, इसलिए नहीं ले रहा है जो बास आ रही है, गंदगी पानी हो चुका हुआ है।
अच्छा, मछली से बास आ रही है जिसकी वजह से मछली भी बिक नहीं रहा है।
हाँ,
और जो ये मछली खाएंगे तो उसे भी बहुत तरह की बीमारियां हो सकती है।
बीमारी होना ही होना ही है, बीमारी तो होना होना है, इसलिए हम लोग बंद कर रहे हैं।
हम्म। जी।
क्या करें हम लोग बैठ के क्या करेंगे, इसलिए हम लोग बंद कर रहे हैं।
तो आप लोगों का काम भी बहुत ज़्यादा प्रभावित हो रखा है।
बहुत ज़्यादा एक्सेस, हद से ज़्यादा, हद से ज़्यादा प्रभावी हो चुका है, जो हम लोग को कोई काम ही नहीं हो रहा है।
हम्म। हम्म। कितने दिनों से आपका काम प्रभावित हो रखा है?
ये लगभग एक महीने से।
एक महीने से, इसकी वजह से कि यहाँ पर गंदा पानी की वजह से मछलियाँ मर रही है।
हम मछली मर रही है, लाइसेंस बनाने के बाद भी मेरा इसका पास बने हुआ है, इसके बाद भी हम लोग का लॉस जा रही है।
हाँ।
ये गंदगी पानी के कारण सरकार ने गंदगी पानी छोड़ा है और हरियाणा से पानी छोड़ा है।
तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर अभी भी बहुत सारी मछलियाँ मौजूद है जिसे मछुआरे द्वारा पकड़ा जा रहा है। एक बार आप वहाँ देख सकते हैं कि किस तरह से मछुआरे द्वारा मछल मछलियाँ पकड़ी जा रही है और यही मार्केट में बेचा जाएगा और इसको लोग खरीदेंगे और खाएंगे। तो सोचिए किस तरह से वो बीमार पड़ेंगे, कितनी तरह की बीमारियाँ होगी। इसलिए आप लोग सतर्क हो जाइए कि किस तरह से कितना गंदा मछली आपको खिलाया जा रहा है, आपको बेचा जा रहा है। जी, आप बताइए कि इसमें सरकार की कितनी लापरवाही है?
सरकार का निन्यानवे परसेंट लापरवाही है, निन्यानवे परसेंट। इसलिए अगर सफा पानी रहता तो किसी को कुछ नहीं, जानवर भी पानी नहीं पी रहा है इसमें, इतने गंदगी जानवर भी आ रही है, बास बहुत तगड़ा, इसलिए कोई पानी पी नहीं रहा है इसमें।
जी।
क्या पहले पीता था पानी, लेकिन अब कोई नहीं पी रहा है।
इसे यमुना नदी को कहा जाता है कि भारत की दूसरी सबसे बड़ी पवित्र नदी है, लेकिन इसकी हालत ये हो रखी है।
हाँ,
तो कौन-कौन सी सरकार जिम्मेदार है इसकी, आपको क्या लगता है?
ये तो अपना दिल्ली सरकार का दिक्कत है। दिल्ली सरकार अगर टाइट हो जाते फिर ऐसा पानी आएगा ही नहीं। तो दिल्ली सरकार ढेमे हुए हैं, बोलता है जनता से क्या लेना देना है, इसी कारण हो रहा है गंदगी पानी।
हम्म,
नहीं तो हरियाणा तो पानी छोड़ नहीं सकता है गंदगी पानी कभी भी।
हम्म,
अब देख लो इस बार गंदगी पानी फिर छोड़ दिया है, तो इसीलिए हुआ है।
जी,
जो हम लोग भी बैठे हुए हैं खाली पीले हाथ जोड़ के बैठ गए, कोई काम धंधा है नहीं, तो हम लोग क्या कर सकते हैं।
हाँ, जी।
अब हम लोग का तो बस क्या है ना, हम लोग तो बिहार के रहने वाले हैं, हम लोग का तो बस क्या है ना, हम लोग तो ये सिर्फ इसका लाइसेंस बने हुआ है जो हम लोग काम कर रहे हैं। लाइसेंस आज रद्द हो जाएगा तो हम लोग का धंधा नहीं करेंगे।
यहाँ पर कुछ लोग कंप्लेन वगैरह कहीं करते हैं क्या?
नहीं, इतना तो मुझे मालूम नहीं था, इतना नहीं मालूम था, कोई कंप्लेन वाला मालूम नहीं था। मैं झूठा बाबा कभी नहीं बोलता हूँ। हाँ, इतना तो मुझे पता नहीं है जो कौन कोई कंप्लेन क्या नहीं किया। ये भी पुस्ता बना है तो ये तो पुस्ता भी हाल फिलहाल बना, ये तो सही बनाया है।
इसमें बहुत सारे लोग नहाते भी होंगे।
बहुत नहाता है कि बहुत, लेकिन अब कम नहा रहा है, नहीं तो पूरे घाट भरे हुआ था पूरे एकदम, लेकिन अब बिल्कुल जीरो ही बैलेंस आ रही है, इसलिए बास दे रही है पानी।
हाँ। जी। बहुत ज़्यादा भरा होता रहता था पहले, अब बहुत ही कम लोग यहाँ पर देखने को मिल रहे हैं यहाँ पर।
हाँ हाँ, यहाँ पर बहुत एकदम निन्यानवे परसेंट आदमी का हट गया, यहाँ से एक परसेंट आदमी सिर्फ देखने के लिए देख रहा है, इसलिए बास आ रही है। हम लोग तो नाक मुँह कैसे बांध के हम लोग आते हैं यहाँ अपना पेट के लिए, नहीं तो हमको थोड़ा ही आ पाते, हम लोग नहीं आते हैं।
आप बताइए कि सरकार को किस तरह के कदम उठाने चाहिए जिससे ये साफ हो?
अब सरकार वहाँ हरियाणा का पानी बंद करवाए, वहाँ से सफा पानी छोड़े, इसके बाद जाके क्लियर होगा, नहीं तो क्लियर नहीं होगा।
इसके साथ ही सर, सरकार को ध्यान रखना चाहिए कि इसके अंदर ड्रेनेज का पानी छोड़ा जाता है, इसके साथ ही कपड़ा उद्योग का जो केमिकल का पानी छोड़ा जाता है, इसके साथ ही चूड़ी उद्योग का भी पानी छोड़ा जाता है, उसको उस पर नियंत्रण लगाना चाहिए, तभी जाकर के इस समस्या का हल हो सकता है। आइए और लोगों से बात करते हैं। आपका नाम क्या है?
हाँ, राजेंद्र है।
जी, यहाँ पर बहुत सारी मछलियाँ मारी जा रही है, क्यों मारी जा रही है, आपको क्या लगता है?
क्योंकि ना आप देख रहे हो कि पानी एक क्योंकि पानी आता है हरियाणा से उसे पंजाब से आता है।
जी। हम्म।
और कैसे आता है क्योंकि ना अभी बाढ़ आएगी तो एकदम छोड़ा जाएगा और यहाँ क्या बोलते हैं अभी मछली पालन तो कहीं है नहीं।
हम्म। हम्म।
और क्या क्या करते हैं बड़े बड़े जा, जाल डाल दिए जाते हैं।
हम्म।
तो ना और तुम देखते हो कि ना ये जमुना का पानी और यह दिल्ली के अंदर ना जमुना है।
हम्म।
वो, तो इसमें ना गंदगी कितनी डाली जा रही है तुम देखते हो जो नाले का पानी सीधा यहीं आ रहा है।
हम्म।
उसके बाद आगे जाएगा फिर उसके बाद आगे जाएगा आगे जाएगा हरे क्या बोलते हैं सब मिला के समुद्र में मिलेगा।
हमने यहाँ पे मौजूद लोगों से बात की और जानने का प्रयास किया कि उन्होंने यहाँ पर क्या कुछ देखा था। तो कुछ लोगों ने कहा कि यहाँ पर 15-20 दिनों से यहाँ पर मरी हुई मछलियाँ देखने को मिल रही है। बड़ी तादाद में मरी हुई मछलियाँ ऊपर बहती हुई नज़र आ रही है, ऐसा लोगों का कहना है। इसके साथ ही आपको बता दें कि ये मछलियाँ इतनी संख्या में क्यों मर रही है। सबसे बड़ी बात तो ये है कि हरियाणा द्वारा गंदा पानी छोड़ा गया है, जिसकी वजह से मछलियाँ मर रही है। इसके साथ ही अभी भारी बारिश हुई है, जिसकी वजह से जो गंदे ना, नाले में पानी जमा होता है वो यमुना में आ जाता है, जिसकी वजह से यमुना का ऑक्सीजन लेवल कम हो जाता है और मछलियां मरने लग जाती है। इसके साथ ही सरकार द्वारा यमुना की सफाई के लिए कुछ नहीं किया जा रहा है, जिसकी वजह से यमुना पहले से और भी प्रदूषित हो ज-, होती जा रही है, जिसकी वजह से मछलियां मारी जा रही है। हैरानी वाली बात है कि भारत में ये माना जाता है कि गंगा नदी के बाद यमुना नदी सबसे पवित्र है, लेकिन आप देख सकते हैं कि यमुना नदी की हालत क्या हो रखी है। यहाँ पर लाखों की तादाद में मछलियाँ मारी जा रही है। इस खबर पर आपकी क्या राय है, कमेंट करके बताएं और बाकी खबरों के लिए देखते रहें तेज़ तर्रार। कैमरामैन आशुतोष के साथ मैं हसन रजा।
अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक एंड शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। इसके साथ ही हमारे चैनल तेज़ तर्रार को जरूर सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी मत भूलिएगा, जिससे दिल्ली से जुड़ी तमाम खबरों की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे।